कि हमारा बेल रिजेक्ट हो चुका है और 14 दिन का जेसी ग्रांट हुआ है। I have learned this by looking at Twitter posts of news channels who are running this news. There are certain law reporters who have run this news and they are all citing KPS Malhotra as the source of this information.
ये वीडियो सुना आपने, ये वकील है मोहम्मद जुबैर का, ऑल्ट न्यूज के को फाउंडर, जिनको गिरफ्तार किया गया था एक पुराने तस्वीर को लेकर। आपको पता चल चुका है, आप सब जानते हैं कि मोहम्मद जुबैर को अब चौदह दिन की हिरासत में भेज दिया गया है। लेकिन आप ये नहीं जानते होंगे कि जज साहब ने जब फैसला भी नहीं दिया था तो दिल्ली पुलिस के एक डीसीपी ने ट्वीट कर दिया था और एएनआई को बाइट दे दी थी कि उसको रिमांड मिलेगी चौदह दिन का, और ठीक वही हुआ। दिल्ली पुलिस और एएनआई की खबर पर जज साहब ने मुहर लगा दी और चौदह दिन का रिमांड हो गया। इतना ही नहीं, जुबैर के खिलाफ केस किसने दर्ज कराया है यह भी पुलिस को पता नहीं है। अब तक हम लोग सुनते थे कि अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज, लेकिन अब है कि अज्ञात ने केस दर्ज कराया। और दिल्ली पुलिस, सोचिए कितनी कर्मठ पुलिस है कि अज्ञात के खिलाफ अज्ञात के कंप्लेन को भी वो दर्ज करती है और जेल में डाल देती है। वही nupursharma के लिए रेड कारपेट बिछाती है। कल supremecourt के जज का बयान आया, टिप्पणी आई, उसको टिप्पणी बोलते हैं, कि पुलिस ने रेड कारपेट बिछा दिया है। पश्चिम बंगाल ने लुकआउट नोटिस जारी कर दिया है, लेकिन क्या मजाल है कि nupursharma को गिरफ्तार कर ले। वहीं प्रोफेसर रतन लाल एक ट्विटर पर पोस्ट के लिए, एक फेसबुक पर पोस्ट के लिए गिरफ्तार कर लिए जाते हैं, जो इस देश के सबसे बड़े बहुजन इतिहासकार, इंटेलेक्चुअल हैं, हिंदू कॉलेज के प्रोफेसर हैं। प्रशांत कनौजिया फेसबुक लिखने, फेसबुक पर पोस्ट लिख दिए, गिरफ्तार। आप कल्पना कर सकते हैं इस देश को क्या बना के रख दिया गया है। कोर्ट में क्या फैसला होगा ये दिल्ली पुलिस को पता है और दिल्ली पुलिस एनआई को बता देती है। ये चल रहा है आपके देश में। इससे भी ज्यादा खतरनाक है, प्रोफेसर रतन लाल को जब पेश किया जा रहा था तो उन पर हमले की कोशिश हुई थी तीस हजारी कोर्ट में, लेकिन वो तो बहुजन समाज के वकील थे वहां, जिन्होंने कहा था कि कौन है माई का लाल जो हाथ लगा के दिखा दे। आज जयपुर में क्या हुआ, आज राजस्थान में क्या हुआ, जो दो आरोपी हैं उनकी पेशी हुई, उनको मारा गया, हमला हुआ। कन्हैया के साथ क्या हुआ था, मतलब जो लोग, सोचिए क्या चल रहा है इस देश में, जबकि ये साफ है, खबरें आ रही है, बीजेपी नेताओं के साथ तस्वीरें आ रही हैं कि जो आरोपी पकड़ा गया है उदयपुर का, उसके बीजेपी के नेताओं से अच्छे संबंध थे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये बीजेपी ने कराया, मैं कह रहा हूं बीजेपी के नेताओं से अच्छे संबंध थे।
तो सोचिए, देश को बनाना रिपब्लिक बना, बना दिया है और अब क्या कहेंगे जुबैर पर। अब सोचिए, जुबैर जो कि ऑल्ट न्यूज के फाउंडर हैं, जो लगातार शोषित वंचित समाज की खबरें चला रहे थे, और सबसे बड़ी बात है वो लगातार, वो लगातार, अ, खबरें ही नहीं चला रहे थे, मीडिया जो फेक न्यूज चलाता है उसको काउंटर कर रहे थे। जज ने फैसला सुनाया नहीं और पुलिस वाले फैसला जान गए, गजब हो रहा है। ये रणबीर, रणविजय सिंह ने ट्वीट किया है और जो डीसीपी का ट्वीट है उन्होंने उसको डिलीट कर दिया है। The court needs to act against ANI, this is scandalous mischief by the so called news agency. ये एएनआई न्यूज फ्लैश है जिसने पहले ही बता दिया था कि 14 दिन की न्यायिक हिरासत में उनको भेजा जाएगा जुडिशियल कस्टडी में। 4 घंटा पहले जज के बोलने से पहले स्वाति चतुर्वेदी ने ट्वीट किया है। दिलीप मंडल ने क्या लिखा है सोचिए। वो लिखते हैं, मुझे तो पहले से पता था एट the ANI, और दिल्ली पुलिस को उन्होंने टैग किया है। 14 दिनों की रिमांड की जो खबर आई है उसको पहले से ही लीक कर दिया गया था। तो क्या सब कुछ, सब कुछ फिक्स है? कोर्ट कचहरी फिक्स है, पुलिस फिक्स है, सब सरकार के इशारे पर काम हो रहा है। Chief justice of India supreme court के रमन्ना साहब का आज एक बयान है कि सरकार चाहती है कि हम उसकी आइडियोलॉजी, हम उसके विचारों का समर्थन करें। शाम 7 बज रहे हैं, जज साहब के लिए कितनी मुश्किल खड़ी कर दिया दिल्ली पुलिस ने। जी न्यूज के एंकर की तरह एक पुलिस अधिकारी ने मान भी लिया है कि जमानत खारिज होने की बात कहने में गलती हो गई उनसे, काश इतनी ही ईमानदारी से गिरफ्तारी की गलती भी मान लेते। अपडेट, जज goes back to chamber, order awaited, Mohammad Zubair, Alt News, Delhi police. लेकिन सोचिए, Prashant Bhushan pay the fine of 1 rupees and the case is over. Nupur Sharma just apologise and the case is over. Brahmin have a huge privilege in the judiciary. Suraj Kumar Bauddh ने ट्वीट किया है। आज ट्विटर पर supremecourt ट्रेंड हो रहा है, सुप्रीम कोठा, इसके पीछे कौन है यह सभी जानते हैं। अब भारत का नाम खराब नहीं हो रहा है, उर्मिला मातोंडकर ने पूछा है। सोचिए, हम लोग संविधान के मानने वाले लोग हैं, इतना अन्याय, इतना इनजस्टिस होता है, उसके बाद भी हम लोग सुप्रीम कोठा नहीं कहते हैं, कॉलेजियम सिस्टम के खिलाफ हैं। supremecourt के तमाम छोटी बड़ी बातों को मानते हुए हम लोग कहते हैं कि हम लोग जुडिशियरी की इज्जत करते हैं। और nupursharma के खिलाफ कोलकाता पुलिस ने जारी किया लुकआउट नोटिस। पुलिस के सुनाए फैसले पर कोर्ट ने लगाई मुहर। आज के हालात पर इससे सटीक टिप्पणी नहीं हो सकती है। सोचिए, सवाल है कि पुलिस को कैसे पता था कि जज साहब क्या फैसला लिखने वाले हैं। डीसीपी मल्होत्रा की राज रख दी अदालत ने, प्रशांत कनौजिया ने ट्वीट किया है। और दिल्ली पुलिस का वो डीसीपी मल्होत्रा जो है वो ट्वीट डिलीट कर चुका है। मोहम्मद जुबैर की जमानत याचिका कोर्ट ने खारिज की, 14 दिनों के लिए न्यायिक हिरासत।
और अब आप उस वकील का एक बार फिर से एम्बियंस सुन लीजिए। ये जुबैर के वकील हैं, वो कह रहे थे कि मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है कि ये हुआ क्या है, आखिर कैसे पहले ही पता चल गया मीडिया को, डीसीपी साहब को कि जुबैर को जमानत नहीं मिलेगी। ये हो रहा है इस देश में एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के साथ। आप प्रशांत कनौजिया हैं, आप एससी हैं, एसटी हैं, ओबीसी हैं, कर्मकांड के खिलाफ लिखेंगे, सरकार के खिलाफ लिखेंगे, अपने फादर की जयंती मनाएंगे तो गिरफ्तार हो जाएंगे। आज पल्लवी पटेल और उनकी माँ सोनेलाल पटेल की पत्नी कृष्णा पटेल की गिरफ्तारी हुई है। वो सोनेलाल पटेल की जयंती मना रहे थे। खैर उनका घरेलू झगड़ा भी है, उसमें लोग आरोप लगा रहे हैं। वहीं सो देखिएगा, चोपड़ा पर एफआईआर दर्ज हुआ, गिरफ्तारी हुई क्या न्यूज 18 वाला? ये सब कांग्रेस जो है ना ऐसी करती है, कुछ नहीं करती है वो। आज देश की जुडिशियरी, तमाम इंस्टीट्यूशन विश्वसनीय के विश्वसनीयता का खतरा झेल रहा है। पूरी इंटीग्रिटी, पूरी उनकी आइडेंटिटी क्राइसिस में है। सोचिए कि जुबैर मामले में जिस शख्स ने केस दर्ज कराया उसका ट्विटर अकाउंट हैक डिलीट हो चुका है, वो अज्ञात है। जुबैर को गिरफ्तार कर लिया गया, उसके लिए सरकार की तरफ से उसके गिरफ्तारी में के लिए पैरवी कर रहे थे सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता। आज दिल्ली पुलिस के एक डीसीपी रैंक के अधिकारी ने पहले ही ट्वीट कर दिया, तो एनआई को बता दिया, एनआई ने पहले ही खबर चला दिया कि जुबैर को न्यायिक हिरासत होगी चौदह दिन की, और ठीक वही फैसला हुआ। सवाल तो पूछा जाएगा ना कि क्या ये सब मैनेज हो रहा है? क्या कोर्ट कचहरी, इनकम टैक्स, ईडी, सीबीआई सब कुछ दबाव में है? मैं कह रहा हूँ बिल्कुल दबाव में है, और इसकी वजह है डाइवर्सिटी का ना होना। इस देश में एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी के लोग न मीडिया में है, न जुडिशियरी में है, न कॉलेज यूनिवर्सिटी में, न ब्यूरोक्रेसी में है, न बिजनेस में है। और जो लोग वहाँ बैठे हुए हैं वो धर्म की वजह से और जाति की वजह से rss और सरकार की आइडियोलॉजी से सहमत है, और इसी का नतीजा सबको भुगतना पड़ रहा है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।